दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, बिजली विभाग की हेल्पर टू परीक्षा फिलहाल चालू है और 28 दिसंबर की पहली पारी में क्या कुछ पूछा गया है पूरा पेपर और सबसे सटीक आकलन। आगे जिनकी परीक्षा है उनके लिए बहुत काम का वीडियो, तो शुरू से लेके अंत तक आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सीधा सा करना है, जो वीडियो आप देख रहे होंगे उसके ठीक नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ रेड कलर का बटन दिखाई देगा, उसे आपको सिर्फ प्रेस कर देना है। उसके साथ बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे बिजली विभाग से संबंधित हम कोई भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों, आज सबसे पहले प्रथम पारी 28 दिसंबर की हेल्पर टू। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए आज हिंदी में, 35 सवाल यहाँ पर हिंदी में पूछे गए हैं। एक हमारे अभ्यर्थी हैं, उन्होंने मुझे व्हाट्सअप करके ये जानकारी दी है, जो पेपर उन्होंने बताया वही मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा जीके में दोस्तों 30 सवाल, तो 35 प्लस 30 यानी कि यहाँ पर 50 से 55 सवाल आपके जीके प्लस हिंदी में पूछे जा रहे हैं। डेली का यही एनालिसिस है, हर पारी का 50 प्लस सवाल हिंदी प्लस राजस्थान जीके से आ रहे हैं, तो हिंदी पर ज़्यादा ध्यान देने की आप लोगों को ज़रूरत है। अब दोस्तों इंग्लिश में आज पूछे गए थे तकरीबन 10 सवाल, साइंस के भी 10 थे, मैथ में भी यहाँ पे 10 सवाल और करंट अफेयर्स के यहाँ पर 5 सवाल थे। तो ये पूरा पेपर का एनालिसिस है जिसमें आज इतने सवाल पूछे गए हैं। सबसे जो अधिक चीज़ है वो जीके में फिक्स यहाँ पर 30 सवाल और हिंदी में यहाँ पर 30, कभी 35, ये यहाँ पर वेटेज रह रहा है पूरे पेपर का। अब दोस्तों सबसे पहले पूछा गया था कि राजस्थान के वर्तमान गृह मंत्री कौन है। दोस्तों फिलहाल जो वर्तमान गृह मंत्री की हम बात करें तो इसका राइट आंसर तो गुलाब चंद कटारिया आएगा, ठीक है, क्योंकि पेपर पहले छप चुके थे और अभी कांग्रेस सरकार ने अभी विभागों का बंटवारा किया है, तो गुलाब चंद कटारिया इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब एक और सवाल पूछा गया था, राजस्थान का राज्यपाल का नाम। तो राज्यपाल के बारे में लगातार पहले से भी सवाल पूछे जा रहे हैं, आज भी पूछा गया है। तो राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल कौन है? कल्याण सिंह, ये राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल हैं, ठीक है, कल्याण सिंह इसका राइट आंसर आ जाएगा। अब इसके बारे में पूछा गया था दोस्तों कि राजस्थान का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों सबसे बड़ा जिला आपका जैसलमेर है, सबसे बड़ा जिला, ठीक है।
अब पूछा जा सकता है कि सबसे छोटा जिला कौन सा है, ये भी आप याद करके जाइएगा। अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी किस जिले में स्थित है? तो इसमें ये यहाँ पर चोटी का नाम ना पूछ करके उन्होंने जिला पूछ लिया कि किस जिले में स्थित है। तो गुरु शिखर सबसे ऊंची चोटी अरावली पर्वत श्रृंखला की, और ये कहाँ पे स्थित है? सिरोही में स्थित है, ठीक है, गुरु शिखर। अब अगला सवाल था दोस्तों कि मित्र का पर्यायवाची हिंदी में पूछा गया था। मित्र, मित्र का पर्यायवाची आपका दोस्त आ जाएगा, सखा आ जाएगा, ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब सूर्य का पर्यायवाची पूछा गया था, तो सूर्य का पर्यायवाची होगा आपका भास्कर भी कह सकते हैं, ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर यहाँ पर आ जाएगा। अब राजस्थान राज्य किस राज्य के दक्षिण पूर्व में स्थित है, तो ये पूछा गया था इसमें, इसका आप आंसर हम बता सकते हैं कमेंट कर करके। राजस्थान का सबसे गर्म स्थान कौन सा है, तो इसमें फलोदी सबसे गर्म स्थान है, ठीक है, गर्म स्थान से संबंधित ये सवाल आया था आज। अब अगला सवाल दोस्तों यहाँ पर, राजस्थान भारत के किस दिशा में स्थित है, ये पूछा गया था। राजस्थान के बारे में पूछ लिया गया कि जो भारत देश है तो उसके किस दिशा में स्थित है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हम पश्चिम दिशा में स्थित हैं। इसका राइट आंसर पश्चिम दिशा में राजस्थान राज्य भारत देश के स्थित है। अगला पूछा गया था राठी गाय की नस्ल कहाँ पाई जाती है, तो ये राठी गाय की नस्ल के बारे में अगर आप बात करें तो पश्चिमी राजस्थान में ये पाई जाती है, ठीक है, बीकानेर से लेकर जो पूरा बॉर्डर है पाकिस्तानी बॉर्डर, वहाँ तक ये राठी गाय की यहाँ पे नस्ल पाई जाती है। तो अगर इसमें जिला पूछा गया, ये यहाँ पर डिपेंड नहीं किया गया, जैसा उन्होंने कहा है कि कहाँ पाई जाती है, तो पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है, ठीक है। अगला सवाल था राजस्थान का प्रथम मुख्यमंत्री, तो ये भी सवाल यहाँ पर पूछा गया था कि राजस्थान का जो प्रथम मुख्यमंत्री कौन है, तो मोहनलाल सुखाड़िया इसका राइट आंसर आ जाएगा प्रथम मुख्यमंत्री के बारे में। अब दोस्तों ये कुछ सवाल थे। अब इसके अलावा मैथ्स में क्या पूछा गया था आज, तो जो बोर्ड मास है, ठीक है, उसके दो क्वेश्चंस थे, बोर्ड मास के दो क्वेश्चन। इसके अलावा परसेंटेज यानी कि प्रतिशत का भी यहाँ पे दोस्तों डेली सवाल आ रहे हैं प्रतिशत के। आज दो सवाल पूछे गए थे प्रतिशत में से। अब आपका यहाँ पे बचता है टाइम एंड वर्क, इससे रिलेटेड तीन सवाल थे दोस्तों, बहुत ज़्यादा यहाँ पर तीन सवाल टाइम और वर्क से, यानी कि समय और कार्य से रिलेटेड जो प्रश्न आते हैं उसमें से ये तीन सवाल आज पूछे गए थे। एक सवाल पूछा गया था प्रॉफिट एंड लॉस, लाभ और हानि, ठीक है, एक सवाल प्रॉफिट एंड लॉस से पूछा गया। तो 10 सवाल तकरीबन पूछे गए थे, जिनमें से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। दो सवाल बोर्ड मास, दो सवाल परसेंटेज, तीन सवाल यहाँ पे टाइम एंड वर्क और एक सवाल आपका लाभ हानि। तो यहाँ पर आप बात करें तो आठ सवाल ये हो गए, दो सवाल अदर्स थे। तो इस तरीके से दस के तकरीबन ये सवाल मैथ्स में यहाँ पर पूछे गए थे। अब दोस्तों इंग्लिश में <clears throat> क्या पूछा जा रहा है, तो इंग्लिश में आपके एक्टिव और पैसिव डेली आ रहे हैं और एक खाली स्थान देखिए उसमें वर्ब या कुछ भी यहाँ पे भरवाया जा रहा है, फिल इन द ब्लैंक्स, तो ये भी इंग्लिश में आ रहा है। अब साइंस में आज की मैं बात करूँ टोटल दस सवालों में से तो पाँच सवाल यहाँ पर आपके आविष्कार से रिलेटेड थे, पाँचों सवाल थे आविष्कार से रिलेटेड ही यहाँ पर आज पूछ लिए गए हैं। आविष्कार जैसे टेलीफोन का आविष्कार हो, किसी भी मशीनरी का आविष्कार हो, उनसे रिलेटेड साइंस में आज चार पांच सवाल यहाँ पर आपसे पूछ लिए गए थे। अब दोस्तों एक सवाल मैथ्स में पूछा गया था, एक्स प्लस वाई बराबर सिक्सटी फोर, तो इसको आप हल करके ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में जाकर के, एक्स प्लस वाई बराबर चौंसठ, तो इसका मान पूछा गया था किस तरीके से चौंसठ होगा, तो ये भी सवाल यहाँ पर पूछा गया था। इसके अलावा एक और सवाल जीके में था कि पशुपालन विभाग राजस्थान का मुख्यालय कहाँ है। राजस्थान पशुपालन विभाग का मुख्यालय के बारे में पूछा गया था कि मुख्यालय कहाँ पर है, तो राजस्थान पशुपालन विभाग का मुख्यालय है जयपुर, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। एक सवाल और यहाँ पर पूछा गया था चूलिया जलप्रपात के बारे में, ठीक है, तो ये चूलिया जलप्रपात के बारे में भी पूछा गया था, इससे रिलेटेड ये सवाल था चूलिया जलप्रपात के बारे में। नदी पूछी गई थी या ऐसा डिपेंड नहीं, ये तो कंफर्म नहीं हो पाया, लेकिन चूलिया जलप्रपात से रिलेटेड एक यहाँ पर सवाल था। एक सवाल यहाँ पर दोस्तों एक और हिंदी में पूछा गया था जिसको ज्ञात न किया जा सके, यानी कि वन वर्ड कह सकते हैं इसे, वन वर्ड, एक शब्द में उत्तर देना था, तो जिसको ज्ञात न किया जा सके तो उसके बारे में भी यहाँ पर एक सवाल यहाँ पूछा गया था। तो दोस्तों ये सवाल पूछे जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है हिंदी पे। हिंदी में आप तो ये मैं बताऊँ आपको कि हिंदी में आपको पर्यायवाची और विलोम कहीं पे भी नहीं छोड़ के जाने, इनसे रिलेटेड आपको पाँच से सात सवाल मिल रहे हैं, पर्यायवाची और विलोम शब्द। इसके अलावा हिंदी में जो पूछा जा रहा है वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये भी यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा हिंदी में मुहावरे, ठीक है, और आपकी संधि, ये भी यहाँ पर हिंदी में पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा अगर मैं और हिंदी में अगर आगे चर्चा करें तो हिंदी में आपका समाज से रिलेटेड भी एक सवाल आता है, एक या दो, ठीक है। तो हिंदी के जो ग्रामर है उसमें ज़्यादा आप डिपेंड करें, उसको ज़्यादा पढ़ें। इसके अलावा राजस्थान की जो जीके है, ठीक है, उसमें राजस्थान की जी जीके की अगर चर्चा करें तो राजस्थान की जीके में आपसे सरल सवाल पूछे जा रहे हैं, यानी कि भौगोलिक प्रदेश भी पूछा जा रहा है। जैसे आज यहाँ पर चोटी पूछी गई किस जिले में स्थित है। और करंट की मैं बात करूँ तो करंट में आपका गृह मंत्री पूछा जा रहा है, राज्यपाल का नाम पूछा जा रहा है, ये करंट से रिलेटेड चार या पांच सवाल आ रहे हैं, तो ये भी आप इसमें याद करके जाएं करंट के भी। इसके अलावा दोस्तों अगर सबसे ज़्यादा आपको प्रॉब्लम अगर आती है तो यहाँ पर इंग्लिश में आ रही होगी बहुत से अभ्यर्थियों को, तो इंग्लिश में एक्टिव पैसिव वॉइस याद करके जाएं। इसके अलावा आपका वन वर्ड इंग्लिश में भी पूछा जा रहा है, सिंपल वन वर्ड यहाँ पर आपसे पूछे जा रहे हैं इंग्लिश में। इसके अलावा बाकी साइंस में आविष्कार बिल्कुल याद करके जाएं, और मैथ में आपकी यहाँ पर परसेंटेज और आपका बोर्ड मास, इसके अलावा लाभ हानि, टाइम और वर्क ये पूछा जा रहा है। तो बिल्कुल भी आप इन चीज़ों को छोड़ के ना जाएं जिनका आगामी पेपर है। तो दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये जो मैं पेपर आपको देख के बता रहा हूँ, किसी अभ्यर्थी ने भेजा था, वही मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं कि किस कैटेगरी से कितने सवाल आ रहे हैं और आज क्या कुछ पूछा गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। जैसे ही दूसरी पारी और तीसरी पारी के क्वेश्चंस मुझे मिलेंगे मैं आपके लिए एक और वीडियो बना दूंगा। तो फिलहाल के लिए जय हिंद, जय भारत।